ओम नमः शिवाय। astro tak पर जुड़े हुए सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, आज बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो के बारे में बात कर रहे हैं, क्योंकि साल में एक बार ऐसा दिन आता है जब देवगुरु बृहस्पति अपना राशि परिवर्तन करते हैं। देवगुरु बृहस्पति नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह माने जाते हैं। कुंडली के दूसरे, पांचवें, नौवें, दसवें और एकादश भाव के कारक माने जाते हैं और नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह हैं। और देवों के जितने भी ग्रह होते हैं उन सभी के देवता माने जाते हैं। इवन सूर्य जो ग्रहों के राजा हैं उनसे भी बढ़कर बृहस्पति देवता को माना जाता है कि कहीं पर लिखा भी हुआ है कि राजा से भी ज़्यादा पूजनीय अगर कोई होता है तो वो गुरु होते हैं, वो किसी के भी गुरु हों। अब ये देवताओं के गुरु हैं, सूर्य, मंगल, चंद्र, जितने भी नवग्रह हैं सभी के ये देवता बन जाते हैं। राहु केतु हालांकि दैत्य हैं, शैडो प्लेनेट है, उसकी बात भी हम लोग इसमें इंक्लूड करेंगे, लेकिन जितने भी देवता वाले प्लेनेट हैं उन सभी के ये गुरु माने जाते हैं। और गुरु इस बार जो है राशि परिवर्तन कर रहे हैं 1 मई 2024 को। नक्षत्र रहेगा कृतिका नक्षत्र और सीधा 12 अगस्त एक ऐसा डेट आएगा जब ये अपना नक्षत्र परिवर्तन करके रोहिणी नक्षत्र में चले जाएंगे। और रोहिणी नक्षत्र जो है वो चंद्रमा का नक्षत्र है। चंद्रमा के नक्षत्र में बृहस्पति को बहुत आनंद मिलता है। हालांकि ज़ोडिएक देखा जाएगा साइन तो शुक्र की राशि, यानी राशि वाइज देखा जाए तो ये शुक्र की राशि है। और शुक्र की जो राशि होती है उसमें बृहस्पति देवता के लिए शुक्र शत्रु हैं, लेकिन शुक्र के लिए देखा जाए तो बृहस्पति न्यूट्रल माने जाते हैं। इसी तरीके से बृहस्पति देवता जो हैं बुध को भी शत्रु मानते हैं, लेकिन बुध देवता बृहस्पति को कहते हैं कि वो न्यूट्रल है। तो देवता से किसी की भी दुश्मनी डायरेक्टली नहीं है। मतलब मैं बात कर रहा हूँ बुध और शुक्र के बारे में। ना ही बुध बृहस्पति को शत्रु मानते हैं, ना ही शुक्र बृहस्पति को शत्रु मानते हैं, मित्र भी नहीं मानते हैं, उदासीनता के तरीके से देखते हैं। 20 अगस्त को मृगशिरा मंगल के नक्षत्र में बृहस्पति का राशि परिवर्तन, नक्षत्र परिवर्तन होगा। और उसके बाद 9 अक्टूबर एक ऐसा डेट आ रहा है जहां पर बृहस्पति देवता वक्री हो जाएंगे, पीछे चलने लगेंगे, रहेंगे वृषभ में ही और वहीं पर वक्री हो जाएंगे। और 28 नवंबर को ये फिर रोहिणी नक्षत्र में पहुंच जाएंगे, फिर मार्गी होंगे। और फिर अंत में उनतीस चौदह मई, अंत में चौदह मई 2025 को ये अपना राशि परिवर्तन करके मिथुन में चले जाएंगे।
कुछ युतियां भी यहाँ पर बनेगी, उस युतियों को भी आप समझिएगा। बृहस्पति देव के साथ 14 मई को सूर्य और बृहस्पति का कंजंक्शन होगा, युति बनेगी, दोनों साथ में हो जाएंगे। 19 मई को सूर्य, बृहस्पति और शुक्र की युति होगी। 31 मई को बृहस्पति, सूर्य, बुध और शुक्र इन चतुष् ग्रह का एक साथ युति होगा और 12 जुलाई को मंगल और बृहस्पति की युति होने वाली है। 13 अक्टूबर को बृहस्पति शुक्र का समसप्तक योग बनेगा और 29 मार्च 2025 को मंगल अपने नीच राशि में रहेंगे। इन सभी चीज़ों को देखकर कुछ पॉइंट ज़रूर यहाँ पे निष्कर्ष निकालना चाहिए। केवल ऐसा नहीं कि बृहस्पति को आप ये आधार मान लीजिए कि वृषभ में और उसके हिसाब से प्रेडिक्शन दे दीजिए। बाकी जो भी ग्रह चेंज कर रहे हैं उसके रिस्पेक्ट में भी जो चेंज होगा उसको भी हमें देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। देखिए, मेष लग्न की अगर हम लोग बात करते हैं तो मेष लग्न में बृहस्पति को डिपार्टमेंट कहाँ पर मिला हुआ है? बृहस्पति को डिपार्टमेंट मिला है नवम त्रिकोण का, और साथ में द्वादश के भी ये मालिक होते हैं, विदेश के भी ये मालिक माने जाते हैं। बृहस्पति देवता अभी तक आपके लगन में थे। लगन का जो बृहस्पति होता है दिशा बली होता है, काफ़ी अच्छा माना जाता है। लेकिन अब तो ये अपना राशि परिवर्तन कर रहे हैं 2 तारीख को, और ये आपके दूसरे भाव में जा रहे हैं। लगन के सापेक्ष में देखा जाए तो द्वितीय भाव में जा रहे हैं। अब द्वितीय भाव जो होता है धन का होता है, कुटुंब का होता है, वाणी का होता है, उस भाव में बृहस्पति देवता बैठ गए। अगर बृहस्पति देवता भले ही शत्रु राशि में जाकर बैठ रहे हैं, मित्र नक्षत्र में जाकर बैठ रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा परेशानी, बहुत ज़्यादा निगेटिव निगेटिविटी इस नक्षत्र में, इस राशि में जाकर बृहस्पति देवता नहीं देने वाले हैं। क्योंकि रोहिणी नक्षत्र भी पड़ेगा, मृगशिरा भी नक्षत्र पड़ेगा, तो इन दोनों ही नक्षत्र में बृहस्पति के लिए सापेक्ष में देखा जाए तो चंद्रमा को भी ये मित्र की श्रेणी में रखते हैं, मंगल को भी मित्र की श्रेणी में रखते हैं। तो नक्षत्र वाइज बहुत अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। कुटुंब में जा रहे हैं तो परिवार का सहयोग मिलेगा। वाणी जो होगी उसमें साक्षात बृहस्पति देव उपस्थित रहेंगे, जो बोलिएगा वो सत्य भी हो जाएगा। इसलिए एग्रेसिव मूड में किसी को श्राप देना या किसी के बारे में निगेटिव बोल देना, ऐसा बिल्कुल भी मत कीजिएगा, क्योंकि बृहस्पति देवता आपके मुख में रहेंगे। क्योंकि क्या होता है, जब हम किसी के बारे में निगेटिविटी करते हैं तो उतना ही निगेटिविटी आपके शरीर में भी प्रवेश कर जाता है। धर्म की बातों में अगर आप जुड़ाव हैं, कथावाचक हैं या आप धर्म को मानते हैं, तो इस समय धर्म की परिकाष्ठा जो रहेगी बहुत अच्छी होगी, वाणी अच्छी रहेगी। अगर गले में किसी प्रकार की परेशानी रहती थी वो परेशानी खत्म होगी।
बृहस्पति देवता क्योंकि आर्थिक रूप से चले गए हैं, भाग्य को लेकर धन में चले गए हैं, विदेश को लेकर धन में चले गए हैं, तो आर्थिक उन्नति निश्चित रूप से बहुत अच्छी होने वाली है। आर्थिक रूप से आप देखिए तो उन्नति करने वाले रहेंगे, इसमें कहीं पे भी कोई डाउट नहीं है। अर्थव्यवस्था आपका पहले से सुदृढ़ होने वाला है। ऑनलाइन या ऑफलाइन के कार्यों में अगर आप इन्वॉल्व हैं तो उसमें भी आपको लाभ मिलने वाला है। अब बृहस्पति जहां पर बैठे हैं वहां से एक तो आपके लीगल मामले को देखेंगे। लीगल मामलों को देखेंगे तो अगर किसी प्रकार का कोर्ट कचहरी के केस चल रहे थे और अगर आप मेष लग्न के हैं तो बड़ी बुद्धिमत्ता से आप अपनी बुद्धि का प्रयोग करके लीगल मामलों में भी आपको सफलता मिलेगी। अंत में जीत आपकी ही होगी। बृहस्पति गोचर में लीगल मामले में आपको सहयोग देने वाले हैं। बृहस्पति की जो सातवीं दृष्टि है वो आपके अष्टम स्थान को भी पड़ेगी। अष्टम स्थान को कहा जाता है पुरातत्व का स्थान या अकल्ट साइंसेस का, रहस्यों से भरा हुआ आयु मृत्यु, तो आयु को तो ये बढ़ाएंगे। साथ में जो लोग रिसर्चर हैं, जो कि रिसर्च करते रहते हैं कुछ ना कुछ, क्योंकि बृहस्पति रिसर्च का कारक भी माना जाता है। जो भी आप रिसर्च करना चाहते हैं तो उस रिसर्च में आपको बहुत बड़ी कामयाबी यहाँ पर मिलेगी। हर तरीके से कहा जाए तो बृहस्पति का राशि परिवर्तन लगभग लगभग आपके लिए बहुत ही अच्छा होने वाला है। एक परेशानी ज़रूर होगी क्योंकि बृहस्पति अष्टम को देखेंगे तो लीवर में किसी प्रकार की परेशानी भी उत्पन्न हो सकती है मेडिकल astrology के अकॉर्डिंग। तो आपको अपने लीवर से संबंधित जो मेडिकल ट्रीटमेंट होते हैं, जो देसी ट्रीटमेंट होते हैं, उसको आपको ज़्यादा ध्यान देना होगा अगर आपको लीवर रिलेटेड इस दौरान किसी प्रकार की परेशानी उत्पन्न होती है तो। इसके अलावा बृहस्पति की जो नौवीं दृष्टि पड़ेगी वो नीच दृष्टि पड़ेगी कर्म स्थान पर। तो कर्म स्थान पर आपको याद रखना, मेहनत करना है, क्योंकि बृहस्पति देवता की नीच दृष्टि कर्म स्थान पर बहुत अच्छा नहीं है। कार्य व्यवसाय में नीच दृष्टि, तो आपका जो मन होगा कार्य स्थान पर जाकर गलत चीज़ों में इन्वॉल्व हो जाना, इनसे आपको बचना होगा, क्योंकि बृहस्पति कभी गलत तो नहीं कराते, लेकिन दृष्टि नीच की पड़ रही है, इसलिए जो कर्म स्थान है जहाँ पर आप जॉब करते हैं आपको बेहद ऑनेस्ट होना पड़ेगा। अगर आप ऑनेस्ट नहीं हो रहे हैं तो बृहस्पति का एक भी शुभ प्रभाव आपको नहीं मिलने वाला है। इसलिए जहाँ पर नीच दृष्टि पड़ रही है उसका प्रभाव आपके पैरों में भी देखने को मिलेगा, और साथ में जो नीच दृष्टि पड़ रही है उसका जो दुष्प्रभाव है कार्य क्षेत्र में भी पड़ने वाला है। लेकिन ओवरऑल कहा जाए तो आर्थिक रूप से अच्छा, ऑनलाइन ऑफलाइन माध्यम से अच्छा, विदेशों से धन कमाने के लिए अच्छा। लेकिन देखिए धन तो आ जाएगा आपके पास, लेकिन जहाँ कर्म क्षेत्र है वहाँ पर कोई गलत कार्यों में इन्वॉल्वमेंट आपका नहीं होना चाहिए। इस बात का आपको विशेष रूप से ध्यान देना होगा।
astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।